बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel become flashing expert में। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि मेरे पास एक सैमसंग कंपनी का फ़ोन आया हुआ है और जिसका मॉडल नंबर है Samsung Galaxy A thirteen. Samsung Galaxy A thirteen that means या फिर यूँ कहें कि सैमसंग ए तेरह मॉडल। तो दोस्तों ये मेरे पास सैमसंग का ए तेरह मॉडल और इस फ़ोन में लगा हुआ है पैटलॉक। सबसे पहले इसका मॉडल नंबर आपको कंफर्म करवा देता हूँ। तो दोस्तों अगर आप ध्यान से देखें S M A one three five F. तो दोस्तों अगर आप इसको गूगल करते हैं तो इसका एग्जैक्ट मॉडल नंबर निकल कर आता है Samsung Galaxy A13 या फिर यूँ कहें सैमसंग गैलेक्सी A13। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम सीखेंगे कि आप इसका पैटलॉक कैसे तोड़ सकते हैं। जैसे ही आप पैटलॉक तोड़ने की बात सुनते हैं तो आपके मन में सवाल आता है कि मैंने बहुत सारी वीडियोस को देख लिया, उसमें लैपटॉप का यूज़ करने के लिए बताया जा रहा है, चार्जर का यूज़ करने के लिए बताया जा रहा है, लेकिन आपका फ़ोन रिकवरी मेनू में नहीं जा रहा है। तो दोस्तों अगर आपका भी फ़ोन रिकवरी मेनू में नहीं जा रहा तो थोड़ा रुकिए, इस वीडियो को एक बार पूरा देखिए, ठीक है। इस वीडियो को पूरा देखिए, आपको स्टेप बाय स्टेप तरीके से बताऊंगा कि कैसे आप बहुत ही आसान तरीके से इस फ़ोन का पैटर्न लॉक तोड़ सकते हैं बिना किसी कंप्यूटर के, बिना किसी लैपटॉप के, बिना किसी बॉक्स के, बिना किसी डोंगल के। यहाँ तक कि आपको लैपटॉप की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जिस भाई के पास लैपटॉप नहीं है तो उसको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, बस इस वीडियो को पूरा देखना है। अब प्रोसीजर मैं बताता हूँ कि क्या करना। सबसे पहले मैं पैटर्न को आपको ड्रॉ करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए पैटर्न ड्रॉ कर देता हूँ, बट ये खुल नहीं रहा है। यहाँ पे देखिए too many time incorrect attempt हो चुका है। अब मैं आपको दिखा भी देता हूँ ताकि आपको एग्जैक्ट पता चल जाए। यहाँ पर देखिए पावर लॉक अनलॉक बटन है, जस्ट ऊपर है वॉल्यूम डाउन और अप, ठीक है। अब आपको क्या करना है, simply power button, volume up और डाउन तीनों को एक साथ दबा कर रखना है। जैसे ही आपके फ़ोन की स्क्रीन ब्लैंक हो या फिर काली पड़ जाए तो आपको ये वाली बटन वॉल्यूम डाउन वाली छोड़ देना है, लेकिन वॉल्यूम अप बटन को दबाए रखना है। सैमसंग का लोगो आया, थोड़ी देर बाद आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा और आपका फ़ोन रिकवरी मेनू में नहीं जाएगा। तो दोस्तों अभी आप आपके मन में सवाल आ, ये आ रहा होगा कि अभी तो आपने कहा रिकवरी मेनू में जाएगा, तो दोस्तों आपका फ़ोन वाइब्रेट किया नहीं हुआ। तो अभी आपके मन में सवाल आएगा कि अभी तो आपने कहा कि रिकवरी मेनू में जाएगा, तो जी हाँ जाएगा, बस वीडियो को पूरा देखिएगा, ठीक है। मैं आपको बताऊंगा। और अगर आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि बगल में एक और फ़ोन रखा है, वो क्यों रखा है इस वीडियो में, ठीक है, तो वो भी हम आ, आपको आगे बताएंगे। तो दोस्तों अभी आपको दिखाता हूँ कि ये फ़ोन रिकवरी मेनू में नहीं गया और आप कितनी भी ट्राई कर लें ये फ़ोन रिकवरी मेनू में नहीं जाएगा। तरीका क्या है, कैसे इसको सीखेंगे, सब कुछ इस वीडियो में बताएंगे, ठीक है। तो दोस्तों अब आपको क्या करना है, ये तो नहीं गया, आपको एक दूसरा फ़ोन लेना है, या आपका फ़ोन माइक्रो एसबी भी हो सकता है या फिर टाइप सी पोर्ट वाला भी हो सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर मेरे पास एक वीवो का सेट है, यहाँ से आपको वीवो का या फिर कोई भी ओप्पो वीवो कोई भी फ़ोन लेना है और उस फ़ोन में इस तरीके से सेटिंग ओपन कर लेनी। ध्यान रहे वो फ़ोन आपका ओटीजी सपोर्ट करता हो, ठीक है। आपको मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पर इसको रख देता हूँ। सबसे पहले आपको नीड पड़ेगी या फिर ज़रूरत पड़ेगी एक डाटा केबल की, जो कि डाटा केबल मेरे पास है, और आपके पास एक ओटीजी चाहिए होगा, ठीक है। ये ओटीजी कुछ इस तरीके का होता है, तो ओटीजी चाहिए होगा दोस्तों, ठीक है। ओटीजी चाहिए होगा। उसके बाद का प्रोसीजर मैं बताता हूँ क्या करना है। तो ओटीजी के बाद आपको ये देखिए, ये जो यूएसबी या फिर डाटा केबल का ये वाला सिरा है जो कि जाके डायरेक्ट चार्जर में लगता है, उसको यहाँ पर आपको इंसर्ट कर देना है, ठीक है। इंसर्ट आपने कर दिया। अब देखिए डाटा केबल के दो सिरे हैं जो कि कुछ इस तरीके से देख लीजिए, एक में ये लगा दिया गया और ये दूसरा वाला सिरा ये यहाँ पर है। तो अब आपको क्या करना है, आपको जो जिसमें ये ओटीजी लगा है उसको आपको अपने फ़ोन में लगा देना है, ठीक है, कुछ इस तरीके से। कौन से फ़ोन में, जो फ़ोन आपका सेकेंडरी फ़ोन है, दूसरा फ़ोन है, जिस फ़ोन में लॉक नहीं लगा, जो आपका दूसरा वाला फ़ोन है उसमें लगा देना। तो मैंने यहाँ पर लगा दिया है, ठीक है। अब आपको आपकी सेटिंग में जाकर सर्च करना है O T G, O T G यहाँ पे आपने सर्च कर दिया, देखिए ओ टी जी आपने सर्च कर दिया, ओ टी जी को ऑप्शन आ गया यहाँ पे। देखिए अभी मैं इसको इनेबल नहीं करता हूँ, अभी आपको दिखाता हूँ। ये जो दूसरा वाला सिरा है उसको आपको अपने फ़ोन में लगा देना है। कोई एक्टिविटी नहीं हुई, ध्यान से देखिएगा, कोई एक्टिविटी नहीं हुई दोस्तों, और डाटा केबल सारा यहीं पे है, देख लीजिए, ठीक है, कोई एक्टिविटी नहीं हुई। मैं इसको लॉक कर देता हूँ। अब आप देखिएगा, जैसे ही मैं ये ओटीजी वाला ऑप्शन एनेबल करूँगा और ये फ़ोन चार्ज होने लगेगा, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। ये फ़ोन आपका चार्ज होने लगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। आपको इस तरीके से फ़ोन को रख देना है। आपको मैं पूरा दिखाऊंगा वरना आपको लगेगा कि वीडियो कहीं से कट है या फिर, तो यहाँ पर देखिए, अगर आप ध्यान से देखें तो फ़ोन चार्ज हो रहा है। अब प्रोसीजर देखिए, थोड़ा सा डिफरेंट है प्रोसीजर। पावर बटन, ठीक है, वॉल्यूम डाउन, ये अभी नहीं दबाना आपको, ठीक है। पावर बटन या वॉल्यूम डाउन कुछ इस तरीके से दबाएंगे और जैसे ही आपकी फ़ोन की स्क्रीन ब्लैंक हो, आपको वॉल्यूम डाउन छोड़कर वॉल्यूम प्लस वाली या वॉल्यूम अप वाली दबा कर रखना है, और तब तक दबा कर रखना है जब तक आपके फ़ोन में रिकवरी मेनू ना खुल जाए। इस बार हंड्रेड परसेंट खुलेगा आपके फ़ोन का रिकवरी मेनू कुछ इस तरीके से। अब ये डाटा केबल और इस ओटीजी की कोई नीड नहीं, इसको हम साइड कर देते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर आप देख लीजिए ऑप्शन आ गया है। तो ऑप्शन में इसको आपको जाना है नीचे। ऑब्वियसली आपको यहाँ तो आने के बाद पता हो ही गया, ठीक है, यहाँ पर आना है, ठीक है, वाइप डेटा फैक्ट्री रीसेट, ठीक है। लेकिन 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 मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों, इसको करने से आपका फ़ोन का जो भी डेटा होगा, just like photos, videos, document, apps etcetera, सब कुछ डिलीट हो जाएगा। तो मेक श्योर कि आप अपने फ़ोन का पहले बैकअप बना लिए होंगे, वरना आपके फ़ोन का जो भी डेटा होगा वो डिलीट हो जाएगा, ठीक है। और अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पर दोस्तों इसका मॉडल लिखा है Samsung A13, A13, यहाँ पे देखिए थर्टीन, मतलब इसमें एंड्रॉयड थर्टीन भी चल रहा है, ठीक है। यही वजह कि इस फ़ोन की सिक्योरिटी अपडेट होने की वजह से। मेरे कुछ प्रीवियस वीडियोस हैं दोस्तों, जो आपकी आप देख सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। वहाँ पे चार्जर लगाने के बाद भी रिकवरी मेनू खुल जाता है, और कुछ फ़ोन्स में ऐसा होता है रिकवरी मेनू नहीं खुलता है, तो वो अपडेट्स अपडेटेड सिक्योरिटी के रीजन्स की वजह से होता है। यहाँ पे ऑप्शन है वाइप डेटा। वाइप डेटा पे जाने के बाद सिंपली आपको पावर बटन को प्रेस कर देना है। यहाँ पर देखिएगा अभी कमांड आपके सामने आएगी, फैक्ट्री डाटा रीसेट, नीचे चले जाएंगे, पावर बटन को प्रेस कर देंगे। जैसे ही आप यहाँ पे करते पावर, यहाँ पर देख लीजिए आप डेटा वाइप कंप्लीट आपका हो चुका है। एक बार नीचे चले जाएंगे, वाइप कैश पार्टीशन, इस पे चले जाएंगे, पावर बटन को प्रेस कर देंगे, नीचे यस, पावर बटन को प्रेस कर देंगे। बस इतना करने के बाद सिंपली रिबूट सिस्टम नाउ पे क्लिक करके पावर बटन को प्रेस कर देंगे। अब आपके पास ये फ़ोन ऑन होगा, आपका फ़ोन जो है। और यहाँ पर आपको फिर से मैं दिखा दे रहा हूँ, कुछ इस तरीके का दिखता है ये सैमसंग का A13 मॉडल या फिर सैमसंग का A13, ठीक है, सैमसंग का A13 मॉडल है, ठीक है। इसमें स्टेप बाय स्टेप तरीके से सिखाया हूँ मैं आपको कि कैसे बहुत ही आसान तरीके से आप इसका पैटर्न लॉक तोड़ सकते हैं बिना किसी कंप्यूटर के, बिना किसी लैपटॉप के। यहाँ तक कि आपको लैपटॉप की नीड नहीं पड़ेगी किसी भी प्रकार से, या फिर अगर आपका फ़ोन चार्जर से रिकवरी मेनू में नहीं जाता है तो उसका भी प्रोसीजर मैंने बताया है, स्टेप बाय स्टेप तरीके से समझाया है। अगर आपको फिर भी समझ में ना आया हो या फिर आपको कोई भी सवाल कहीं पर रह गया हो आपके दिमाग में कि यहाँ पर मुझे समझ में नहीं आया, तो कमेंट करके बताइएगा दोस्तों, मैं आपकी पूरी मदद करने की पूरी कोशिश करूँगा, ठीक है, पूरी तरीके से मदद करूँगा। किसी भी तरीके का कोई भी सवाल या सुझाव हो तो कमेंट करना ना भूलें। आपका एक कमेंट हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएबल है। आपसे सब्सक्राइब करने के लिए नहीं कहूँगा, अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो ही सब्सक्राइब कीजिएगा, वरना डिस अनसब्सक्राइब करके चले जाइएगा दोस्तों। लेकिन मैं अपनी तरफ से जेन्युइन कंटेंट प्रोवाइड कराने की पूरी कोशिश करता हूँ कि जो भी वीडियोस हैं वो जेन्युइन हो, मेरे चैनल पे कोई भी वीडियोस फेक ना हो। यही मेरी प्रायोरिटी पहले से ही रही है और अब भी और आगे भी यही रहेगी कि कोई भी फेक वीडियो ना बनाया जाए, जो भी हो और यूजर को या फिर मेरे सब्सक्राइबर को बेनिफिट हो इस वीडियो से, ना कि देखने के बाद कमेंट में गालियाँ पड़ी। कुछ इस तरीके से मैं नहीं चाहता। मेरा यही हमेशा से मोटो रहा है कि मैं एक जेन्युइन वीडियोस को आप तक पहुंचाऊं और आपकी हेल्प कर पाऊं। अब, अब बात आती है कि इसको सेटअप करने का, ठीक है। सेटअप करने का प्रोसीजर देखिएगा। स्टार्ट बटन है ना, स्टार्ट बटन पे क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पे एग्री टू ऑल कीजिए, एग्री बटन पे क्लिक कर दीजिए, ठीक है। जैसे ही आप एग्री बटन पे क्लिक, यहाँ पर देखिए ये एग्री बटन पे जैसे क्लिक करते हैं तो ऑप्शन आता है स्किप। अगर ये स्किप का बटन नहीं आ रहा है या फिर आ रहा है स्किप करने के बाद स्किप नहीं हो रहा है, वाईफाई से कनेक्ट करने के लिए बार बार बोल रहा है, तो आपको समझ जाना कि आपके फ़ोन में एफ आर पी लॉक लग गया है, गूगल अकाउंट लॉक लग गया है, ठीक है। गूगल अकाउंट लॉक या फिर फैक्ट्री रीसेट प्रोटेक्शन लॉक या फिर जीमेल वाला लॉक कहें, वो लग गया है, तो उसको बाईपास करना है। अगर आपको वो वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, ठीक है। मैं वो भी वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूँगा। अब आ गया आपके सामने स्किप का बटन, तो स्किप पे क्लिक कर दें और ये यही ऑप्शन अगर आपके फ़ोन में नहीं आता तो समझ जाना है कि आपको आपके फ़ोन में एफ आर पी लॉक लगा है। तो यहाँ पे देखिए स्किप बटन पे क्लिक कर दें, ये हुआ। नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर दें, ये हुआ। More, accept and just skip. यहाँ पे बोल रहा है कि प्रोटेक्ट योर फ़ोन, अपने फ़ोन में कोई लॉक लगाना चाहते हैं तो बिल्कुल भी नहीं, स्किप बटन पे क्लिक कर दें और इस तरीके का इंटरफेस आता है। तो दोस्तों एक बात और बताना चाहूँगा आपको कि अगर आपके फ़ोन को, अ, में सिम कोई लगी है और अपने फ़ोन में पैटर्न लॉक तोड़ रहे हैं, सिम लगी है तो सिम निकाल दें, उससे थोड़ा सा सेटअप करने में जल्दी हो जाती है दोस्तों। यहाँ पे देखिए आपसे सैमसंग अकाउंट के बारे में पूछ रहा है, स्किप कर दें, स्किप आपने कर दिया। यहाँ पे इसको टर्न ऑफ भी कर सकते हैं, एग्री पे क्लिक कर दें, यहाँ पे सिंपली नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर दें, फिनिश बटन पे क्लिक करते ही अभी आप देख पा रहे होंगे कि आपके फ़ोन का जो भी लॉक था वो टूट चुका है। इस तरीके का ऑप्शन आएगा, एक बार एग्री बटन पे क्लिक कर दें, ठीक है। जैसे ही आप एग्री बटन पे क्लिक कर देते हैं आपके फ़ोन में जो भी लॉक था वो टूट चुका है, कोई भी लॉक नहीं, सब कुछ हम एक्सेस कर पा रहे हैं, ठीक है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, ठीक है। अब इसकी सेटिंग में जाता हूँ, इसका मॉडल नंबर भी आपको कंफर्म करवा देता हूँ ताकि सौ परसेंट श्योरिटी हो कि आपको यहाँ पर जेन्युइन कंटेंट मिलता है इस चैनल पर। अबाउट फ़ोन में जाऊँगा, यहाँ पर अगर आप देखेंगे बड़े बड़े अक्षरों में लिखा हुआ है Galaxy A thirteen, Galaxy A thirteen यहाँ पर भी, और इसका सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन में जाने के बाद यहाँ पे one U I five point one, Android thirteen, ठीक है, सारा कुछ यहाँ पे मेंशन मिल जाएगा। तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो पसंद आई होगी आपको। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks, thanks for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम।